मेरा पहले एक्सपीरियंस नहीं है इस तरह का कोई व्लॉग बनाने का, तो इसलिए फिर मैंने ऐसे भी इतना ज़रूरी भी नहीं था, काम तो चल रहा है ना। पे थोड़ा सा हमें बैठने का भी मौका मिला और फिर हम जो है थोड़ा, क्योंकि राहिला की भी तबीयत ठीक नहीं, भूख तो नहीं है तो बस, लेकिन चाय की एक तलब होती है शामी टाइम में अक्सर, तो बस क्या कि चार चीज़ें होती हैं तो उसके एक ही प्राइस लिख देते हैं और क्वांटिटी में लिख देते हैं फोर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि मैं कहीं बाहर आई हुई हूँ और मैं कहाँ हूँ, तो मैं हूँ यहाँ इस वक्त लकी वन में और थोड़ी बहुत शॉपिंग करनी थी, थोड़ा सा यानी बस ज़्यादा तो नहीं थी। तो यहाँ पर मैं जो हूँ, मैं और राहिला हम लोग पहुँच गए थे और अपनी छोटी सिस्टर का इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि ये जो लकी वन मॉल है ये मेरी सिस्टर है उसके घर के काफ़ी नज़दीक है, तो हम लोग उसके घर ही जा रहे थे। तो फिर हमने सोचा पहले यहाँ से थोड़ी बहुत जो भी हमें शॉपिंग करनी है वो कर लेते हैं, फिर और जाएंगे वहाँ पर यानी सिस्टर के घर। तो मैंने फिर बच्चों को और सिस्टर को भी बुला लिया था, तो वो लोग भी फिर आ गए। और बस अब हम लोग यहाँ पर सब, मैं और राहिला तो पहले से पहुँच गए थे। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं जो जो चीज़ें हमें लेनी है, और इतना कुछ ज़्यादा सामान तो नहीं था लेने के लिए, लेकिन ज़ाहिर है जब बंदा मॉल में जाता है तो फिर उसको बहुत सारी चीज़ें ऐसी भी नज़र आ जाती हैं जो उसने नहीं सोची होती हैं कि ये लेनी है, लेकिन जब नज़र आती हैं तो उसको लगता है कि हाँ ये तो ज़रूरी है, इसको लेना चाहिए। तो यहाँ पर जो है मैंने कोई यानी आप लोगों के साथ ये तो नहीं शेयर करा कि किसकी क्या प्राइस है, क्या क्या सब कुछ है। आ, बस मैंने जस्ट आपको वहाँ का यानी एक लुक दिखाया है कि क्या क्या चीज़ें होती हैं और आ, कैसे कैसे होती हैं, क्योंकि मेरा पहले एक्सपीरियंस नहीं है इस तरह का कोई व्लॉग बनाने का, तो इसलिए फिर मैंने आ, बस सिर्फ इसी तरह से बना लिया है। और उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा और आगे भी अभी यानी बहुत अच्छा होने वाला है, तो इसलिए आप लोग इसको आखिर तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आने वाला है व्लॉग। तो यहाँ पर जो है मैट्स थे और बहुत सारी चीज़ें थी और काफ़ी सारी चीज़ें इसमें से हमने ली। यहाँ पे मैं सैंडविच टोस्टर देख रही थी कि शायद कोई मिल जाए, क्योंकि हमारे घर में तो आपको पता है मेरे घर में सैंडविचेस बहुत शौक़ से खाए जाते हैं। तो मैंने कहा चलो कोई देखते हैं, लेकिन नहीं, बहुत एक्सपेंसिव थे और जो पहले यानी हज़ार डेढ़ हज़ार के मिल जाता था, लेकिन अब वो इस प्राइस में नहीं था। तो खैर वैसे भी इतना ज़रूरी भी नहीं था, काम तो चल रहा है ना। आजकल जैसे यानी महँगा दौर है और उस दौर में बस जो चीज़ें हमें काम चला दें वही चीज़ें लेनी चाहिए और ये एक बचत का उसूल भी है। तो बस हम लोग यहाँ पर कुछ ना कुछ अपनी ज़रूरत के मुताबिक लेते गए और अपनी ट्रॉली में डालते गए हैं और बस देखते जा रही हूँ मैं। तो यहाँ पर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये कैसी लगी। तो फिर हम लोग आ गए थे, यानी अपनी शॉपिंग हमने ख़त्म करी और हमने यानी बस सिर्फ कारफोर जो है उधर वहीं गए और तो पूरा यानी मॉल हम घूमे भी नहीं क्योंकि थक थक भी जाते ना हम तो। हमसे मुराद मैं <laughs> एक तो हम हम बहुत करती हूँ। खैर यहाँ पर आ गए हैं यानी फूड कोर्ट में आ गए हैं। अब कुछ खाने पीने का इंतज़ार है तो छोटी सिस्टर और भांजी जो है वो गए हुए हैं। देखो क्या लेकर आते हैं, तो फिर आप लोगों के साथ भी शेयर करते हैं कि क्या लेकर आते हैं वो लोग। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें बैठने का भी मौका मिला और फिर हम जो है थोड़ा, क्योंकि राहिला की भी तबीयत ठीक नहीं थी, बस वो मेरे खातिर मैंने कहा तो वो फिर चल पड़ी कि चलो, वरना हमारा डायरेक्ट सादिया के यानी अपनी छोटी सिस्टर के घर जाने का प्रोग्राम था। तो बस वो बीच में फिर थोड़ा सा प्रोग्राम चेंज करके हम लोग यहाँ पर आ गए थे। और थोड़ी सी आउटिंग हो जाती है, थोड़ा अच्छा लगता है, यानी चेंज हो जाता है। तो घर में भी जाके हमने बातें करनी थी, यहाँ पर भी हम लोग खूब यानी अच्छा एंजॉय कर रहे थे। अच्छा, यहाँ पे हम अपने जैसे फूड कोर्ट से वापस आ गए हैं और अब यहाँ पे हो रही है बिलिंग और भांजा जो है वो करवा रहा है, सब बिलिंग करवा रहा है वो। पर इसके बाद हम घर जाएंगे, फिर घर जाके जो जो चीज़ें हमने ली हैं उनको, यानी तीनों की हैं, हम तीनों बहनों की, तो उनको सॉर्ट आउट किया जाएगा कि कौन सी की चीज़ किसने ली है। अभी तो सब एक ही ट्रॉली में थी सबकी। तो फिर उसके बाद जो है हम यानी फिर पता चलेगा कि किसने क्या ख़रीदा है क्या नहीं। अभी तो जो भी था एक ट्रॉली में डालते जा रहे थे, क्योंकि ट्रॉली चलाना मेरे लिए भी मुश्किल था, राहिला के लिए भी मुश्किल था। तो बस भांजा माशाल्लाह से वो चला रहा था, तो उसी में हम लोग सब एक साथ ही रखते जा रहे थे जो जो चीज़ें हमने ख़रीदनी थी। तो हमने कहा फिर जाना तो हमने एक ही जगह है, तो क्यों ना हम फिर जो है वहीं घर जाकर ही इसको करेंगे। और अक्सर मैं और राहिला तो अक्सर जैसे इम्तियाज़ जाते हैं या कहीं और भी जाते हैं शॉपिंग करने, तो इसी तरह करते हैं, एक साथ शॉपिंग कर देते कर लेते हैं और कोई ए, एक बंदा ही सब यानी बिल विल उसका अदा कर देता है और फिर उसके बाद जो है घर जाके हम लोग सॉर्ट आउट कर लेते हैं और जो जिसके हिस्से में आता है वो उसको पे कर देता है, दूसरे को जिसने बिल दिया होता है उसको और इस तरह से सही हो जाता है काम हमारा और अच्छी शॉपिंग भी हो जाती है और तो यहाँ पर हो गई है बिलिंग। अब हम जा रहे हैं अपनी यानी छोटी सिस्टर के घर और वहीं पर ही फिर जाके क्योंकि खा खा पी तो लिया है हमने, इतना तो अब भूख तो नहीं है तो बस लेकिन चाय की एक तलब होती है शामी टाइम में अक्सर तो बस चाय पीनी है हमने जाके तो चाय पियेंगे, उसके बाद जो है अपना ये सामान का करेंगे और फिर उसके बाद खाना खाया था हमने यानी हम हाँ, दोनों बहनों ने वहीं पर ही तो जावेद की नहारी ज़्यादातर हम लोग खा लेते हैं वहाँ पर सादिया के यहाँ जब जाते हैं तो हमें क्योंकि वो हमें अच्छी लगती है और पसंद है सबको ही तकरीबन। और मेरे हस्बैंड और अभी भी आ गए थे पाँच बजे तक वहाँ पर जब हम घर पहुँचे और जो है ये ये जो है मेरा भांजा दिखा रहा है आपको कि इतना लंबा बिल बना है, सामान इतना नहीं है। असल में इन लोगों ने यानी अगर हमने चार टॉवल लिए हैं तो चारों का अलग अलग लिखा है, जबकि अक्सर मैंने जगहों पे देखा है कि चार चीज़ें होती हैं तो उसके एक ही प्राइस लिख देते हैं और क्वांटिटी में लिख देते हैं फोर। तो इन्होंने तो इतने इतना और वो इतनी लंबी लिस्ट बन गई है। अच्छा यहाँ पर ये एक कारपेट रग नज़र आ रहा है, सेंटर कारपेट कहेंगे तो ये आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा ये किसने ख़रीदा होगा हम तीनों बहनों में से। और फिर ये एक सरप्राइज़ है और या एक सस्पेंस है यूँ कहना चाहिए। तो फिर देखते हैं कि कौन बताता है ये और जब ये जिसके घर में भी ये बिछेगा और जब यूज़ होगा तो आप लोगों को वो भी इंशाल्लाह मैं वीडियो दिखाऊंगी कि कहाँ पर ये यूज़ हो रहा है, लेकिन अभी आप लोग कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छा जी, यहाँ पर ये सारा सामान मैं निकाल रही हूँ। वैसे ये सारा काम अक्सर मेरी छोटी बहन जो है राहिला वो करती है, तो लेकिन वो आज थोड़ी बीमार थी तो वो आके लेट गई थी, तो फिर मैं ये सारा सब चीज़ें निकाल रही हूँ और जो है सादिया मेरे साथ लगी हुई है, वो लिख रही है। हम तीनों की यानी लिस्टें अलग अलग बना रही है और बाबर जो है मेरा भांजा वो देख रहा है उस प्राइस लिस्ट में से सब उनकी प्राइस चीज़ों की और मैं एक एक चीज़ बताती जा रही हूँ कि भाई ये है। तो इस तरह करते हैं और अच्छा लगता है, बड़ा मज़ा आता है, मुझे तो बहुत मज़ा आता है। और जनाब फिर ये सारा काम तो अब अब जो है ये देखो सब सॉर्ट आउट हो रहा है। अब राहिला बता रही ये मैंने लिया था और ये मैंने लिया था, मैं अपनी चीज़ें अलग करती जा रही हूँ, राहिला की चीज़ें राहिला को देती जा रही हूँ और सादिया की चीज़ें सादिया को देती जा रही हूँ और इस तरह से जो है हमारा काम बस आसान हो जाएगा। और आप बताइएगा आपको ये कैसा लगा कि इस तरह से भी यानी शॉपिंग होती है, मिल बांट के जब शॉपिंग होती है तो फिर उसको हम किस तरह से सॉर्ट आउट करते हैं घर जाके। और आज मैंने आपके साथ ये सारा यानी प्रोसेस अपना। <laughs> ये देखा मैं एक टीचर की तरह पूछ रही हूँ सबसे, ये किसका है भाई? <laughs> ये किसने लिया है? तो मुझे वही ज़माना याद आ रहा है अपना टीचिंग का। अच्छा जी, तो यहाँ पर ये कुछ थोड़ी सी ज्वेलरी भी थी, तो ये भी कि, किसी ने ली अब तो मुझे वॉइस ओवर करी तो याद नहीं। तो खैर, तो बस इस तरह से जो है और मैंने क्या सामान लिया, मैंने भी यानी बहुत कम ही चीज़ें ली हैं। दो मैंने कुशन लिए थे अब्बी की चेयर पे लगाने के लिए और ये मैंने एक टेबल कवर लिया है, डाइनिंग टेबल कवर और बाकी जो है थोड़े से मैंने यानी पान मसाला टाइप जो चीज़ें होती हैं तो वो मुझे वो बनानी थी। माउथ फ्रेशनर बनाना था तो वो उसके लिए लिया है। ये सारी चॉकलेट्स जो हैं ये राइला ने लिए हैं। राइला को बहुत पसंद है चॉकलेट, कुछ तो वहीं खा ली थी <laughs> इन लोगों ने और कुछ जो है घर पे लेकर आ गए थे। तो बस यहाँ पर ये चीज़ें ली हैं और ज़ैतून लिए हैं मैंने, एक टॉवल लिया है और जनाब और क्या लिया है और हाँ मेयोनीज़ ली है उसके साथ एक यानी ऑफ़र थी स्पैचुला की तो वो लिया मैंने। ऑफ़र की चीज़ें वैसे मैं लेती हूँ ज़्यादा। ये मुझे अपने हस्बैंड से आदत पड़ी है। ऑफ़र में जो चीज़ मिल रही होती है ना तो वो थोड़ा-सा सस्ता भी पड़ता है और एक चीज़ भी यानी एक के साथ एक चीज़ हमें मिल जाती है। तो अच्छा लगता है जब कुछ चीज़ किसी के साथ और के साथ एक कीमत पे दो चीज़ें मिल रही हों तो बहुत अच्छा लगता है। तो आप मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा कि आप लोगों को भी ये अच्छा लगता है कि नहीं। अ, ये जो फ़िनाइल की बोतल पीछे नज़र आ रही है मेरे, इस पे भी यानी हार्पिक का एक छोटा-सा पैक भी इसके साथ था मिला। तो ये सोया सॉस की बॉटल है और ये आ, मैंने नहीं ली है, ये इन लोगों में से किसी ने ली है। तो बस यहाँ पर यानी सबके चीज़ें अलग-अलग होकर और लिस्ट लिस्टिंग होकर और फिर सबके अलग-अलग बैग बन गए थे और फिर ये बस हमने यानी इसके बाद जो है भांजी तो ये भांजी मेरी वीडियो भी बना रही थी और फिर साथ में उसने चाय भी बनाई थी बहुत अच्छी मज़ेदार सी। तो इतने में क्योंकि मेरे हस्बैंड और अब्बी भी आ गए थे तो वो लोग भी चाय पी रहे थे और ये जो है नेक कुशन भी लिया है, एक मैंने लिया है और तो बस यहाँ पर ये सबके अब टोटल हो रहा है किसकी क्या चीज़ है और दिल धक धक कर रहा है जब टोटल होता है तो। तो बस यहीं तक की थी मेरी आज की वीडियो और उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी। अगर ज़रा सी भी अच्छी लगी है तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये कैसी लगी। तो इंशाअल्लाह फिर मिलेंगे अगली किसी वीडियो में। तो अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा और बस यहाँ पर मैं आप लोगों से कहूँगी अल्लाह हाफिज़।